हेलो, हाय, नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आज के हमारे इस वीडियो में। मेरा नाम है आदित्य, मैं हूं आपका होस्ट और आज हम बात करने वाले हैं npss के भारत में शुभारंभ के बारे में। तो चलिए बिना समय व्यर्थ किए वीडियो के साथ आगे बढ़ते हैं। पंद्रह अगस्त दो हज़ार चौबीस को किसानों को सीधे कृषि वैज्ञानिकों और विशेषज्ञों से जोड़ने के लिए एक नवीनतम मंच यानी कि npss राष्ट्रीय कीट निगरानी प्रणाली का शुभारंभ किया। इस अभिनव प्रणाली के माध्यम से किसान अपने फोन का उपयोग करके कीट समस्याओं की रिपोर्ट कर सकते हैं और कीट प्रबंधन पर वास्तविक समय में सलाह प्राप्त कर सकते हैं। अच्छा, हो सकता है आप पूछें कि ये क्यों महत्वपूर्ण है। पारंपरिक रूप से किसान कीटनाशक विक्रेताओं पर, जिससे रसायनों का अत्यधिक उपयोग और गलत तरीके से प्रयोग होता रहा है। npss का उद्देश्य इस प्रक्रिया को बदलना है ताकि किसान कीट प्रबंधन के लिए एक अधिक वैज्ञानिक दृष्टिकोण अपनाएं। ए आई टूल्स के माध्यम से कीट प्रकोप पर नवीनतम डेटा का विश्लेषण करके किसान सूचित निर्णय ले सकते हैं और कीटनाशकों पर अपनी निर्भरता को कम कर सकते हैं। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद में आयोजित लॉन्च इवेंट में कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान ने किसानों की उत्पादकता बढ़ाने के लिए सरकार की प्रतिबद्धता पर जोर दिया। उन्होंने कहा, कृषि में सभी नई प्रगतियां किसानों के लिए लाभकारी होनी चाहिए। इन चुनौतियों के समाधान के लिए कृषि और कल्याण मंत्रालय भारत सरकार ने I C A R, N C I P M, D P P Q N S, I C A R, I A S R I, Plantex और वाधवानी ए आई के सहयोग से राष्ट्रीय नाशी जीव निगरानी प्रणाली यानी कि npss की शुरुआत की है। npss के साथ लक्ष्य स्पष्ट है, किसानों को ऐसी तकनीक से सशक्त बनाना है जो उनकी फसल की पैदावार में सुधार करे और उन्हें सुरक्षित रखे। तो npss काम कैसे करता है, चलिए जानते हैं। किसान अपनी प्रभावित फसलों या कीटों की तस्वीरें आसानी से ले सकते हैं। ये छवियां npss प्लेटफॉर्म के माध्यम से वैज्ञानिकों और विशेषज्ञों को भेजी जाती हैं।
ये तत्काल कनेक्शन कीट समस्याओं की तत्काल पहचान और लक्षित उपचार की अनुमति देता है। N P S S के फायदे क्या-क्या हैं, ये भी जानना जरूरी है। फायदे बहुत बड़े हैं। N P S S से पूरे देश के लगभग एक सौ चालीस मिलियन किसानों को मदद मिलने की उम्मीद है। सही समय पर सही मात्रा में सही कीटनाशक का प्रयोग सुनिश्चित करके ये प्रणाली न केवल प्रभावी कीट नियंत्रण में मदद करती है, बल्कि टिकाऊ खेती की प्रथाओं को भी बढ़ावा देती है। जैसा कि केंद्रीय कृषि सचिव देवेश चतुर्वेदी ने बताया, ये किसानों के आत्मविश्वास को बढ़ाएगा और अंततः उत्पादन बढ़ाएगा और मिट्टी की सुरक्षा करेगा। N P S S का भविष्य क्या है, चलिए देखते हैं। N P S S के पीछे की तकनीक को राज्य सरकारों के साथ साझा किया जाएगा, जो किसानों को इसके उपयोग के बारे में शिक्षित करने के लिए आउटरीच कार्यक्रम लागू करेंगी। सफल पायलट योजनाओं के बाद ये प्रणाली अब खेतों में वास्तविक प्रभाव डालने के लिए तैयार है। अंत में राष्ट्रीय कीट निगरानी प्रणाली भारतीय कृषि के लिए एक महत्वपूर्ण बदलावकारी पहल है। तकनीक का लाभ उठाकर हम ये सुनिश्चित कर सकते हैं कि किसान कीट चुनौतियों का प्रभावी ढंग से सामना करने के लिए आवश्यक समर्थन प्राप्त करें। यदि आपको ये जानकारी मूल्यवान लगी हो तो इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और अपने साथी कृषि उत्साही लोगों के साथ शेयर जरूर करें। आइए मिलकर किसानों का समर्थन करें और खेती के भविष्य को अपनाएं। और हाँ, अगर आपके मन में इस टॉपिक को लेकर कोई भी और सवाल हो या फिर कोई थॉट्स या ओपिनियंस हो जो आप शेयर करना चाहें तो कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताएं।
और हाँ, अगर आप एक एकड़ ज़मीन पर एक लाख रुपए कमाने के बारे में जानना चाहते हैं कि ये कैसे हो सकता है, फार्मिंग किसकी की जानी चाहिए, तो ffreedom app ज़रूर डाउनलोड करें। वहां पर आपको एक डिटेल्ड कोर्स मिल जाएगा जहां सीधा सीधा प्रोफेशनल्स और एक्सपर्ट्स की ज़बानी आपको गाइडेंस दी जाएगी।
और हमेशा की तरह अगले वीडियो तक आपसे विदा लेते हुए एक बार फिर से कहूंगा, हैप्पी Farming.